आप सभी को नमस्कार। और मुझे मालूम है आप लोग ये थंबनेल और ये चीज देखते ही सबसे पहले तो गालियां देना चालू कर दोगे। कोई बात नहीं, अगर आप गाली देते हो तो वो आपके विचार है और ये जो मैं कह रहा हूँ ये मेरे विचार है। अगर आप गाली दोगे तो वो आपकी परवरिश है, मेरी परवरिश ऐसी नहीं है, ठीक है। और CET Qualify आपका 100% नहीं होगा, किसी भी हालत में CET Qualify नहीं होगा आपका। ये चीज मैंने आपको पहले 3 महीने पहले भी बताई थी, जब पहले एक बार मुद्दा उठाया गया था कि CET Qualify करो क्वालिफाई करो, उस टाइम पे भी मैंने आपको बताया था कि CET Qualify नहीं होगा। आप चाहे कितना भी जोर दे लो, चाहे टीचर्स कितना भी आपके साथ में आ जाए, ये CET Qualify नहीं होगा। मैं आपको बताता हूं क्यों नहीं होगा। पहली चीज, क्योंकि आप लोग को CET Qualify करवाना है, इसीलिए कोई भी टीचर आप लोग को नेगेटिव नहीं करना चाहता है, ना नेगेटिव होना चाहता है, इसीलिए आप लोग को ये बात नहीं बोल रहा है, ठीक है। कोई भी प्लेटफॉर्म, कोई भी टीचर ये नहीं चाहता कि टीचर और उस प्लेटफॉर्म से वो स्टूडेंट नेगेटिव हो जाए, इसीलिए वो सारी चीज हाँ में हाँ मिला रहे हैं, हाँ भाई ये करेंगे, हाँ भाई ये करेंगे, सब लोग यही बोल रहे हैं। लेकिन कोई भी टीचर या मैं भी आप लोगों से ये नहीं बोलूंगा कि भैया 1.75 साल हो गए CET की बात चलते हुए, 1.75 साल के बाद में भी आपका एग्जाम हुआ है और तभी भी 1.75 साल से तैयारी करने के बाद में भी आप ये बोल रहे हो कि भाई अभी भी CET Qualify कर दो। इसका मतलब क्या है, CET Qualify होगा तो CET Qualify होने का मतलब है दोबारा से लगभग 80 से 85% बच्चे दोबारा से अगला एग्जाम देंगे। फिर अंतर क्या रह गया? 10% तो वैसे भी एग्जाम नहीं देके आते थे। इसका मतलब यही हुआ ना कि सारे बच्चे दोबारा से एग्जाम देंगे। वैसे भी अगर 10 लाख लोग फॉर्म भरते थे, उसमें से 10-15% तो वैसे भी एग्जाम नहीं देते थे। अभी भी वही हो रहा है। आप लोगों ने 100% से हटा के दोबारा से 80% लोगों को दोबारा से आप ले रहे हो, दोबारा से सभी को एग्जाम में बिठा रहे हो आप। तो ऐसा नहीं होगा। कितना ही ज्ञापन दे लो आप, कितना ही कोशिश कर लो, कोई बात नहीं, आप कोशिश कर सकते हो, क्या पता हो जाए। मैं ये नहीं चाह रहा हूं कि आपका CET Qualify नहीं हो, ऐसा मैं नहीं चाह रहा हूं। मेरे विचार, मेरी अंडरस्टैंडिंग ये कह रही है कि CET Qualify नहीं होगा। मेरे विचार अलग है, मैं ये नहीं चाह रहा हूं कि आपका CET Qualify ना हो, ये मैं नहीं चाह रहा हूं, पहले से आपको बता रहा हूं। मुझे मालूम आप लोग गाली दो, कोई बात नहीं, गाली दे लो। वैसे भी एक टीचर सबको खुश नहीं रख सकता है। मेरे से भी 100 में से 5 बच्चे होंगे जो मेरे से नाराज है, कोई बात नहीं भाई, नाराज हो लो। घर में भी अगर आपके 5 या 6 मेंबर है, उनमें से 4 आपको सही मानेंगे, एक हो सकता है आपको गलत भी मान ले, कोई बड़ी बात नहीं। जब 5 बंदों में ऐसा हो जाता है तो यहाँ तो हमारा बहुत बड़ा परिवार है, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है। मेरे विचार अलग है, मैं आपके अगेंस्ट नहीं हूँ, ठीक है।
तो आपका जो CET Qualify नहीं होगा, लास्ट मैंने 3 महीने पहले भी आपको ये बताया था कि 12 से 15 गुना बच्चों को बुलाया जाएगा। 4 गुना की जो मांग है वो गलत है। गवर्नमेंट की 4 गुना जो उन्होंने एक क्राइटेरिया दिया हुआ है वो गलत है। 4 गुना क्राइटेरिया गलत है, पहले से बता दे रहा हूं। आपको कम से कम 12 से 15 गुना, कम से कम भी रखेंगे तो 10 गुना कर सकते हैं, उससे कम नहीं करेंगे। 10 गुना बच्चों को तो बुलाया ही जाएगा। अगर 1000 पोस्ट है तो स्टार्टिंग के 10,000 बच्चों को तो जरूर बुलाया जाएगा। और एक और चीज बात सुन लो, जो अगर आप खुशफहमी में जी रहे हो ना कि अभी एग्जाम हो जाएगा, फरवरी में एग्जाम हो जाएगा, सी ग्रुप का पोस्ट आने लगेंगी और आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो भूल जाओ। पहले आपका डी ग्रुप का होगा। डी ग्रुप के सिलेक्शन होने के बाद में, डी ग्रुप में जब ज्वाइनिंग दे देंगे ना, उसके बाद में आपके सी ग्रुप का स्टार्ट करेंगे लोग, ध्यान रख लीजिएगा इस बात का। उससे पहले सी ग्रुप वालों को ज्वाइनिंग नहीं देंगे, क्योंकि इनका क्राइटेरिया यही है कि एक बार आप ज्वाइन कर लोगे तो दूसरी जगह में आप एलिजिबल नहीं हो, आपका सीटी का जो स्कोर है वो खत्म है। तो ध्यान रख लेना इस बात का। तो अभी गवर्नमेंट ने अपने सारे पत्ते नहीं खोले। गवर्नमेंट भी तो चाहती है कि आप लोग आंदोलन करो और घूमो फिरो, भीड़ लगाओ, उसके बाद में गवर्नमेंट बोलेगी ठीक है भाई हम आपकी बात मान लेते हैं, हम सीटी 100% तो Qualify नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ हम 10 से 12 गुना बच्चों को बुला लेंगे। ये गवर्नमेंट करेगी, गवर्नमेंट चाहती है। अगर गवर्नमेंट बिना कुछ आप लोग के किए, बिना किसी मेहनत के अगर आप बोल दें कि 10 से 12 गुना बच्चों को बुला लेंगे, फिर तो बात ही खत्म हो गई। गवर्नमेंट की वैल्यू कौन करेगा? गवर्नमेंट की वैल्यू तब करेंगे जब आप आंदोलन करोगे, तब वो आपकी बात मानेंगे, तब आपको भी ये लगेगा कि भाई गवर्नमेंट ने हमारी बात मानी तो अच्छी गवर्नमेंट है। समझ रहे हो मेरी बात? अगर आप समझ रहे हो तो प्लीज इसका चिंतन कीजिएगा और आगे जो आपके डी ग्रुप का एग्जाम आने वाला है, सी ग्रुप का एग्जाम आना, उसकी तैयारी करते रहो। जब आपसे 1.75 साल में नहीं हो पाया Qualify, तो क्या आप 3 महीने में कर लोगे क्या? मैं पूछना चाह रहा हूँ, मतलब मेरा एक क्वेश्चन है, आप बता देना मेरे को। जो आपसे 1.75 साल में नहीं हुआ वो क्या आप 3 महीने में कर लोगे क्या? हो सकता है 1% बच्चा कर ले, कर भी ले, लेकिन मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ। तो मेरा आप लोगों से यही कहना है कि अभी गुटबाजी चल रही है टीचरों की आपस में, एक कह रहा है 17 को आओ, एक कह रहा है 18 को आओ। आप लोग सब जगह जाओ। मैं नहीं कह रहा हूं कि CET Qualify 100% नहीं होगा तो मैं कहीं नहीं जाऊंगा। जहां मेरे को बुलाया जाएगा, जहां मेरी इच्छा होगी वहां जरूर जाऊंगा मैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें। मैं आप लोग के अगेंस्ट नहीं हूं, मैं भी आप लोग के साथ में खड़ा रहूंगा। लेकिन जो मेरे विचार है मैं आपको बताया, यही चीज आपको होने वाला है, यही चीज हर स्टेट में हो रही है, ठीक है। तो इसी के साथ में मैं इस सेशन को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।